हेलो गाइस, नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को के लिए। आज के वीडियो का टॉपिक है एक बार फिर से how to score 100 on 100 social science के बोर्ड के पेपर में। क्लास 10th की बात कर रहा, सीबीएसई की बात कर रहा, SOCIAL SCIENCE के पेपर की बात कर रहा, अभी जो कुछ महीने बाद हैं आपके एंड प्री बोर्ड जो आपके चल रहे होंगे या फिर कुछ महीने बाद वो भी हैं, ठीक है। क्या चीजें ऐसे करें। अब यार SOCIAL SCIENCE का जो पेपर है, आलतू फालतू इंट्रो इंट्रो आउट्रो कुछ नहीं रहेगा, सीधे मेन मुद्दे, सीधे मेन पॉइंट्स एंड इसे इन सारी चीजों को आप अज्यूमिंग क्लास 10 के एस्पिरेंट हो ही, क्योंकि वही वीडियो देखेंगे और कौन देखेगा। नोट्स प्लीज बना लेना, ठीक है। अगर नोट्स नहीं बनाओगे आप, ये सारी चीजों को आप रफली देख लोगे लेटे लेटे एंड बैठे बैठे, तब किसी काम का नहीं आएगा। मैं वन मार्कर प्राइम टारगेट, ऐसे एनसीईआरटी, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा, सुन लोगे कोई फायदा नहीं है। हाँ, एक दिन याद रहेगा, दो दिन याद रहेगा, लेकिन हमें चाहिए अगले महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने और इसको एकदम मतलब निचोड़ के यूटिलाइज करना है ये कंटेंट को, ठीक है, क्योंकि ये एक्सपीरियंस कंटेंट है। मेरे खुद के SOCIAL SCIENCE के पेपर में 97 नंबर आए थे, तो 97 भी अच्छा नंबर नहीं है यार। अब when you talk about SOCIAL SCIENCE, in in case of English बहुत अच्छा है, हिंदी बहुत अच्छा है, भैया SOCIAL SCIENCE में ना 100 की चाहत रहती है, क्योंकि 100 वहां पे बहुत बच्चे पाते हैं। मैं अपने स्कूल से बताऊं तो स्कूल में मेरे बहुत सारे लोग जो अमाउंट ऑफ स्टूडेंट्स थे सोशल 100 पाने वाले, वो SOCIAL SCIENCE में हमेशा ज्यादा रहते थे एंड बहुत सालों से ज्यादा रह रहे हैं as compare to other subject, क्योंकि मिलता है SOCIAL SCIENCE में, ठीक है। तो मैंने क्या क्या लिखा है, मैंने लिखा है 100 इन SOCIAL SCIENCE हद आसान। ये सेंटेंस मैंने बोला है हद आसान, आप रिलैक्स हो गए हो, उसके नीचे देख लो क्या लिखा है, मेहनत four x, x amount of hard work करते हो, चार गुना मेहनत चाहिए भाई, ठीक है, चार गुना मेहनत चाहिए। अब कैसी मेहनत चाहिए, अब बहुत ऐसा नहीं चाहिए कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है भैया तो मतलब चार एक्स मैं कैसे कर पाऊंगा, ऐसी बात नहीं है, लिखा नहीं है हद आसान, लेकिन मेहनत फोर एक्स है। कैसा मेहनत? मेहनत डेप्थ परफेक्शन। डेप्थ परफेक्शन ये जो टर्म मैं यूज करता हूं, ठीक है, मैंने अपने 10th के ईयर्स में भी अपने आप को डेप्थ परफेक्शन बोल के मोटिवेट किया था। जब मैं देखता था कि, अ, किसी टॉपर का 100 ऑन 100 हर एक एक टेस्ट में आ रहा है, पीरियोडिक हो गया, हाफ ईयरली हो गया, प्री बोर्ड हो गया, भाई 100 ही पा रहे, कम नहीं पा रहे। मैंने अपने आप से बोला शोभित डेप्थ परफेक्शन अप्लाई, अप्लाई करना पड़ेगा यार। अब ये किसी, अब ये टर्म नहीं पा पाओगे इंटरनेट पे, ये तो मैंने खुद से बना लिया, इन्वेंट करा। मतलब क्या है, मतलब क्या है डेप्थ परफेक्शन? मतलब डीप, पहला वर्ड डेप्थ मतलब डीप, डीप मतलब फुल डिटेल में। एनसीईआरटी है, अभी जितने भी अब मैं बुक्स वुक्स की बात है वो इसी में समराइज कर दूंगा, आप ये मत सोचना पब्लिशर ये वाले पब्लिकेशन की लूं ये वाले, अभी सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकली बात होगी एक बुक के बारे में, और वो है हमारी माता एनसीईआरटी, हमारी प्यारी एनसीईआरटी, ठीक है। एनसीईआरटी तो डेप्थ डीप फुल डिटेल में मतलब एनसीईआरटी की हर एक एक लाइन, हर एक एक लाइन आपको अच्छे से मीनिंग पता होना चाहिए, फुल डिटेल में पता होना चाहिए, उसके पीछे का क्या है, उसके आगे का क्या है, उस चीज में क्या हो रहा है, you should be knowing all those stuffs. इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए आपको अपने टीचर से कंसल्ट करना पड़ेगा। भैया टीचर बहुत गंदा है, मतलब पढ़ा ही नहीं पाते हैं, वो समझ नहीं आता। अरे भाई पकड़ लो, निचोड़ के, मतलब निचोड़ के, ये वर्ड क्यों मैंने इस, इस, इस बीच लाने की जरूरत नहीं थी इसकी। टीचर को आप पकड़ो एंड उनसे पूछते जाओ, पूछते जाओ जब तक आपका क्लियर ना हो, ठीक है। इतना क्वेश्चन पूछो कि वो इंसान पागल हो जाए, राइट। अब भले ही ऐसा लगे, अब क्या रहता है ना, जब क्वेश्चन पूछने में ऐसा लगता है कि यार मैं तो डिजर्विंग ही नहीं हूं, मैं पूछूंगा क्वेश्चन लेकिन मैं तो टॉपर नहीं हूं ना, तो लगेगा मैं टीचर को इंप्रेस करने के लिए। अरे भैया आपको लगेगा नहीं ना, दूसरों को लगेगा, लगने दो, लगने दो, मैं तो अपना डाउट क्लियर करने आया हूं ना। एंड भैया ने बताया ना डेप्थ परफेक्शन चाहिए, डीप डिटेल में हर चीज चाहिए, लाइन का मतलब नहीं समझ आ रहा है ना, पूछो, फिर पूछो, फिर पूछो, और कुछ भी करके सपोज आपकी ऑनलाइन क्लास होती है एंड ऑनलाइन क्लास में आपको पूछने में दिक्कत होती है, आप एंड में रुकवा लो एंड then बाद में क्लियर करो। यहां पर कंसर्न ये नहीं है कि मुझे ये शोकेस करना है कि मैं पूछ सकता हूं, मैं किसी से डरता वरता नहीं हूं। कंसर्न ये है कि मुझे वो जो लाइन है उसकी मीनिंग क्लियर करनी है, ताकि, ताकि, ताकि अगर मैं उतना अच्छे से पढ़ के भी ना जाऊं एंड मैंने मीनिंग समझ लिया, लेक्चर अच्छे से अटेंड किया है, तो मैं जाके बोर्ड में फ्रेम कर लूं आंसर। और मजे की बात पता है क्या है, SOCIAL SCIENCE में अगर आप फ्रेम करते हो आंसर तो मार्क्स भी भरपूर मिल जाते हैं, ठीक है। तो उसका मतलब ये नहीं कि पढ़ाई नहीं करना है, फ्रेम पे मिल जाते हैं भैया, मतलब कि फ्रेम कर ले तो आप आंसर, तो सेटिस्फैक्शन लेवल भी अपना हाई रहता है और एग्जामिनर का भी हाई रहता ही है, क्योंकि उससे लगता है कि हाँ बंदा समझा है तब जाके लिखा है। तो ये, और परफेक्शन क्या मैं कह रहा हूं, परफेक्शन मतलब है काट सको तो काट लो, काट सको तो काट लो। आप ऐसे रिप्रेजेंट करके दोगे पूरा का पूरा मिलावट मिलावट करके, आप बोलो ये, ये है मेरा आंसर, अब ठीक है आप देख लो, काट सको तो काट लो, इस टाइप का कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है। ये था डेप्थ परफेक्शन के ऊपर। उसके बाद, उसके बाद मैंने लिखा है कुछ पॉइंट्स हैं, तो वो पॉइंट्स आप देख लो। एंड ये सारी चीज एनफ है मेरे भाई, एनफ है 100 मार्क्स पाने के लिए। इतना तो 97 का तक का तो आपको कंटेंट मिल ही रहा है, इसमें वो भी चीज इंक्लूडेड है जो मैंने गलती की थी, 3 मार्क्स मेरे जो कटे थे वो चीज भी इंक्लूडेड है। तो मतलब 97 प्लस 3 कितना होता है, इतना होता है, ठीक है। One marker, one marker should be a prime target. Science के एग्जामिनेशन में मैं ये, मैंने उसमें भी यही बोला, ठीक है, मैथ्स वाले में भी यही बोलता हूं कि एक मार्क कट गया तो भैया कट गया, क्योंकि आप इसमें कुछ ऐसा लिख दोगे तो आपको डेढ़ दो नंबर ढाई दे ही देते हैं, इसको तो पता है नहीं, गलत तो गलत, गलत तो जीरो, कुछ उसमें आधा आधा नहीं होगा, ठीक है। तो आपको वन मार्कर टारगेट रखना है। और अब इसमें मैंने जब टारगेट बोला तो इसमें क्या चाहिए, इसमें वही चाहिए जो मैंने यहां पे बोला है, डेप्थ परफेक्शन चाहिए, हर एक एक लाइन पता होना चाहिए, हर एक एक लाइन याद रहनी चाहिए। कुछ लोग आते हैं बोलते हैं कि, अ, SOCIAL SCIENCE में, SOCIAL SCIENCE में तुम रटोगे, रटना वटना नहीं रहता है, सब समझना रहता है, ठीक है। उसमें कंसेप्ट्स रहते हैं और कंसेप्ट को बिल्डअप कर लो तो भाई साहब रट रहे हो, रट रहे हो, दूर हटो यार, दूर। कौन कहता है ऐसा?
हाँ, कौन कहता है? रटना पड़ेगा इसमें, लेकिन किसमें रटना पड़ेगा? बी स्पेसिफिक, क्लियर, किसमें? ज्योग्राफी में, जहां पर लोकेशन हो वहां पे आप समझ के क्या करोगे, आंध्र प्रदेश में यहां पर इस मोहल्ले में इसी कोने में तुम्हारा राइस वीट पाया जाता है, एग्जाम्पल के तौर पर बोला, कोई फिक्स इंफॉर्मेशन स्टैटिक जी के नहीं दे रहा मैं, यहां पर ये पाया जाता है, समझ के क्या कर लोगे, याद ही ना करना पड़ेगा, अपना कुछ लगाना पड़ेगा ना हिसाब किताब कि इससे मुझे ये रिलेट हुआ, ये याद आया, इससे मुझे ये रिलेट हुआ, ये याद आया, भैया याद करना पड़ेगा। अब आप उस याद करने को नेगेटिव टर्म में रट्टा मारना कह दो या फिर पॉजिटिव वे में समझना कह दो, बात दोनों एक ही है, आप याद ही कर रहे हो, ठीक है। रटना वटना, हाँ याद तो करना ही पड़ेगा, रटना तो करना ही करना पड़ेगा यार। आंध्र प्रदेश कहां पाया जाता है तो वो तो आप मेमोराइज ही करोगे, तो don't take it negative way में कि कोई बोल रहा है तो अरे तुम यही सब करते हो, समझ पा रहे हो। प्राइम टारगेट वन मार्कर के लिए हर एक एक लाइन अच्छे से पढ़ो आप, एनसीईआरटी ही पढ़ो, पब्लिकेशन पे नहीं जाना है। पब्लिकेशन पे किस कब जाना है? पब्लिकेशन पे तब जाना है जब आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। रिकमेंड मैं क्या करूं? सी, मुझे अपने समय में तो बहुत टॉप क्लास टीचर, बहुत ही हाई फाई टीचर मिले थे, ठीक है, राहुल सर थे, तो मेरे स्कूल के भी स्टूडेंट्स कुछ देख रहे होंगे तो उन्हें पता चले, राहुल सर थे, सरकारी सर थे, तो ये सब मस्त टीचर थे। और ये लोग मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब हम सब लोग को एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रोवाइड करते थे, तो वो मोर देन एनफ रहता था स्कोर करने के लिए, और लेक्चर भी बहुत हाई क्लास रहते थे। लेकिन सवाल है कि आपको अगर नहीं क्वेश्चन मिलता है अपने स्कूल से, ठीक है, आप उस पर रिलायबल नहीं रहते हो, तो आप कहां से प्रैक्टिस करोगे? आप प्रैक्टिस करोगे प्रीवियस ईयर से, प्रीवियस ईयर से आप प्रैक्टिस करोगे। और अगर आपको खरीदनी है एक साइड बुक तो ऑल इन वन खरीद लो, ठीक है। मैंने उतना यूटिलाइज नहीं किया था, बस खरीदने के नाम पे खरीद लिया था कि भाई खरीद ही लेते हैं, अब सब लोग खरीद रहे हैं, मैं नहीं खरीदूंगा तो पीछे हट जाऊंगा, तो मैंने ऐसे खरीद लिया था। खैर उतना यूटिलाइजेशन नहीं हो पाया था, यूटिलाइजेशन हो पाया था वन मार्कर के लिए, और वन मार्कर के लिए आपको करना है, ठीक है, एक एक लाइन अच्छे से, किसकी? एनसीईआरटी की। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दूसरे वाले पे जा सकते हैं हम लोग, पब्लिशर, पब्लिशर दूसरे पब्लिशर के किताब पे, लेकिन एनसीईआरटी में एक एक लाइन करना है। पहला पॉइंट क्लियर होगा आपको, I hope. Second, NCERT, history civics, history economics, geography civics, each book 50 times. 50 बार मैं कैसे करूं? 50 बार तो बहुत ज्यादा होता है भैया, ज्यादा होता है 50 बार, लेकिन अब जहां मैं, मैंने ऐसे गिना नहीं है कितना मैग्नीट्यूड लोग एक करते हैं, बट एक टारगेट लेके चलना है, ठीक है, टारगेट लेके चलना है कि सपोज आपको ये दिमाग में होना चाहिए कि यार मैंने एक बार कंप्लीट किया तो बहुत अच्छा काम नहीं कर दिया, अरे वाह भाई तुमने तो मतलब भाई 98% आ ही गए, ऐसा नहीं। आपको ये दिमाग में लेके चलना, अच्छा एक बार किया, ओके मैम, दूसरी बार भी करना है, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, करते जाना, करते जाओ, 50 तक का टारगेट रखना है, ताकि इससे ये हो कि आप 50 तक का रख रहे हो तो आप इतना टारगेट रख रहे हो, तो अगर आप नहीं भी पहुंच पाओ तो आप उसके आसपास पहुंचो, मतलब 40 पहुंचो, मतलब 39, 38 इतना आप पहुंचो, और वो भी बहुत मोर देन सफिशिएंट होगा, लेकिन नहीं होगा। ये तो मैंने आपको रिलैक्स करने के लिए बोला कि आप 50 से बहुत हाइप्ड अप हो गया यार, इतना कैसे होगा, 50 तो 50, अगर ये लिखा है तो लिखा है, ईच बुक 50 टाइम्स तो 50 टाइम्स।
अगर सिलेबस नहीं कंप्लीट हुआ तो सिलेबस जब कंप्लीट होगा तो खत्म कर देना पूरा का पूरा। एक बार कंप्लीट हुआ, दूसरी बार भी करना, तीसरी बार, अरे करे करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे इतनी बार कर लिया कि भाई अब जाते हैं और देखते हैं टॉपिक के नीचे तो खुद ही लाइन पता है कि अगर ये होगा अच्छा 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 इसका ये ईयर है, वो ईयर है, इस टाइप का मैं कह रहा हूँ। तो पचास बार का आप टारगेट रखो ही रखो एंड आप कर ही लोगे। आप पचास बार तो I guess कर ही लेता है एक इंडिविजुअल, वो इतने बार रिवाइज करता ही करता है। अब वो गिनेगा नहीं ना, आप कौन गिनता है, मैं भी थोड़ी ना गिना हूँ, बट मैं तो एक अप्रोक्सीमेशन लेके चल रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने ये लिखा है, तो मैंने इसके साथ साथ एक और लिखा है, एक और चीज लिखी है, एनसीईआरटी तो करनी है ईच बुक पचास बार, प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर अभी बहुत कुछ ऐसे कुछ लोग मुझे मिले हैं जो प्रीवियस ईयर खरीदे तक नहीं है। क्या कर रहे हो आप अपने साथ? प्रीवियस ईयर अभी तक आपने खरीदी नहीं है, प्लीज जाके प्रीवियस ईयर परचेज करो ओसवाल पब्लिकेशन की, और वहां से अभी लगाना स्टार्ट कर दो। ये मत सोचो प्रिपरेशन लीव आएगा तो मैं जनवरी में फरवरी में लगाऊंगा, अभी लगाओ। प्रीवियस ईयर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने बहुत ज्यादा टाइम दिया था प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चंस को, जो कि आ जाते हैं कि ये स्टेटमेंट दे देगा कॉमेंट। अब गांधी जी वाला स्टेटमेंट दे दिया तो उसमें लिख देगा कॉमेंट कि there is enough for everybody's need but not for anybody's greed. यही था ना स्टेटमेंट। अपने नीड के लिए तो सारी चीजें, ग्रीड के लिए नहीं है भाई। इस पे आप कमेंट करो, इस पे आप लिखो उनका क्या एक्सप्लेनेशन था। तो ये सारी चीजें प्रीवियस ईयर में दी हुई हैं, तो आपको प्रीवियस ईयर बहुत अच्छे से करना है। जितना एनसीईआरटी करना है उतना भैया प्रीवियस ईयर भी करना है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं गोला बना दे रहा हूं, ठीक है। हद एक्स्ट्रा क्वेश्चन, इसके साथ साथ तीसरा पॉइंट, हद एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है वही एक्स्ट्रा क्वेश्चन पब्लिकेशन जो आप ले लो ऑल इन वन, आप उससे कर देना, लेकिन वो तभी करना जब आप ये ऐसे करते आओगे, एनसीईआरटी प्रीवियस ईयर फिर हद एक्स्ट्रा क्वेश्चन, ठीक है। थ्री मार्कर, तीन मार्कर वाले हैं, ठीक है, एक के बाद तीन होगा फिर पांच होगा, I hope ऐसा ही होगा, मैंने एग्जैक्टली देखा नहीं है। तीन मार्कर में मिनिमम मिनिमम तीन पॉइंट, पांच मार्कर में मिनिमम पांच पॉइंट, कोई नई बात नहीं मैंने बता दी, सबको पता ही होगा, लेकिन आप इग्नोर मत कर देना। मैंने इग्नोर कर दिया था, मैंने तीन मार्कर में प्री बोर्ड के समय में दो लिख के चला गया था, ढाई लिख के चला था, या फिर मुझे पता ही था बट अनकॉन्शियसली मैं लिख के चला आया था। अब मेरा मार्क्स कट गया, मैं बोला सर ये ऐसे क्यों काटा है, मतलब कितने पॉइंट्स क्या तुम्हें, मैंने पढ़ा तो दो, अच्छा <laughs> हंस के आना पड़ गया, ठीक है। ये तो मैंने जब मिनिमम लिखा है तो उसका मतलब ये नहीं कि आप मिनिमम है, चलिए यार लिख देते हैं सात आठ पॉइंट तीन मार्कर में, पांच वाला है तो ग्यारह बारह कुछ लोग करते हैं ऐसे, तो इसमें कोई फायदा नहीं होता है कुछ। आप अगर पांच वैलिड पॉइंट लिख रहे हो ना तो अपना समय बचाओ, और जब समय बच जाए तो फिर बाद में रिवाइज करो, जब रिवीजन हो जाए तो उसको थोड़ा सा और डेकोरेट करो। डेकोरेट क्या मतलब, कलर वलर कर दें और फिर बाद में डोरेमोन पिकाचू ये सब बना दे, नहीं ये सब नहीं कह रहा मैं। कलर मतलब उसको अंडरलाइन करो आप, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हाईलाइट करो आप, ये कहने का मतलब। फिर रिवाइज करो, फिर रिवाइज करो, अरे भाई करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे, और उस वे में डेप्थ परफेक्शन अप्लाई करके काट सको तो काट लो वाला एटीट्यूड रख के एग्जामिनर को अपना कॉपी दो, ठीक है। तो मिनिमम आपको लिखना ही लिखना है, ये भूल मत जाना। Three points minimum, five mark minimum. उसके बाद, उसके बाद मैप वर्क, मैप वर्क में आपको मिला होगा शीट, ठीक है, मिलता है ना सबको, तो उसमें आपको मिला होगा, तो उसमें सारी चीजें लिखी होंगी कि ये करना है वो करना है। मैप में तो बिल्कुल गलती नहीं होनी चाहिए। वो एक तरह से पाँच मार्क्स आपको एक रिवॉर्ड, मतलब कि वो मैप वाला जो पेपर आपको मिला है एंड जो क्वेश्चन है वो आपको कहता है कि बेटा मैं आऊँगी, मैं आऊँगी तुम्हारे पेपर में, समझे, बोर्ड वाले पेपर में मैं आऊँगी, और ये जो पेपर तुम्हें दिया है ना इसी में मैंने अपना एड्रेस लिखा है, तो तुम ये सारा पेपर याद कर लो और जैसा जैसा आएगा तो तुम उसमें मार्क कर देना, ठीक है। ये ऐसा इस टाइप का है। हमारी मैप वाली जो आंटी हैं वो इतनी ही प्यारी हैं और वो इतने ही प्यार से कह रही हैं कि बेटा ज़्यादा इधर उधर मत भागो, ये जो मैप वर्क वाला है ना उसे याद कर लो, पाँच मार्क्स ले लो, क्योंकि कुछ रहते हैं ऐसे एक्सेप्शनल स्टूडेंट। एक्सेप्शनल क्यों कह रहे हो शोभित, कुछ कुछ कभी मिस्टेक भी हो जाती है जाने अनजाने में, तो हाँ रहते हैं जो मैप में गलत कर देते हो। मैप में गलत करना मतलब बहुत ज्यादा दुख लेना है, मैप में गलती नहीं, चाहे तो ये जब वीडियो हो जाए तो तुरंत ही मैप वाला रिवाइज कर लेना, बट खैर हो नहीं पाता है, एग्जाम पे कुछ महीने पहले होता है, लेकिन करेंगे करेंगे बिल्कुल करेंगे। ओके, तो लास्ट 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 वाले पे आ गए हैं। ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, हद से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? Important line, point, keyword, underline. Underline करना मत भूलना, ठीक है। आप सिंपल ऐसे जैसे मैं आंसर हूं तो आपने मुझे ऐसे करके दे दिया, ये लो पढ़ लो चेक कर लो, हाँ मार्क कर देना, पाँच देना चार देना, तुम्हारा मन है। तो ऐसे गंदे से बॉडी को कौन पढ़ना चाहेगा। लेकिन आपने इसमें थोड़ा जेवर पहनाया, थोड़े ब्रेसलेट्स डाले एंड कंगन वंगन पहना के चश्मा लगा दिया और फिर दे रहे हो आप कितना, पाँच से कम मत करना तुम तो मतलब <laughs> ये थोड़ा सार्कास्टिक वे, आप अगर भोकाली वे में रिप्रेजेंट करोगे अपना आंसर और वो इंपैक्ट पड़ेगा तो वो पूरा पेपर के लिए इंपैक्ट पड़ जाता है, और पूरा पेपर के लिए पड़ेगा तो मतलब आपके कितने आने के चांसेस बढ़ जाएँगे। हम्म, ठीक है, ओके। तो अंडरलाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितने कीवर्ड्स हैं, जितने आपको इंपॉर्टेंट लाइन है, जितने आपके पॉइंट अच्छे हैं, कीवर्ड हैं, आपको लग रहा है कि हाँ इसमें थोड़ा प्रभाव पड़ेगा, गांधी जी वाले में मैंने ये वर्ड लिखा, everybody is need, everybody is greed, ये वाला ग्रीड नीड पे अंडरलाइन कर दो, ठीक है, उसको बॉक्स में डाल दो। अच्छा, ये सारी चीज किसके बाद करनी है? रिवीजन के बाद करनी है। और हमें फास्ट करना है पेपर, तो फास्ट करना है तो मतलब ज्यादा भोकाल वे में तीन पॉइंट की जगह सात पॉइंट नहीं कर देना है, पाँच पॉइंट में दस नहीं कर देना है, मिनिमम लेके चलना है। क्लियर इतनी बात। एंड आंसर के बाद लाइन, एंड आंसर के बाद लाइन खींच लेना। कुछ लोग बोलेंगे नहीं खींचो, नहीं कौन कुछ लोग बोलेंगे, बोल भी सकते हैं कि पेपर अच्छा करो, लाइन में खींचने से कुछ नहीं होता है, होता है। मैंने अपने हर पेपर में लाइन खींच के आई है, ठीक है। और लाइन की किसमें नहीं किया करा था, हिंदी में, हिंदी में टाइम नहीं मिल पाया था, और हिंदी में रोते हुए आया था। ट्वेंटी नाइन फरवरी को था पेपर, बहुत बेकार गया था, मुझे तो लग रहा था बहुत बेकार जाएगा, लेकिन खैर ठीक आ गया था।
एंड आंसर के बाद लाइन ज़रूर खींच लेना, डबल लाइन कर देना, जो भी लाइन करना, लेकिन करना ज़रूर। और सुंदर लिखावट, हैंड राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। इंग्लिश वाले में बताया कि नहीं आता है, अगर आप हैंड राइटिंग अच्छी कर रहे हो तो उसके बेनिफिट्स आप जान लो। इंग्लिश में मजा आएगा, बवाल जाएगा, SOCIAL SCIENCE बवाल जाएगा, और कौन सा है, साइंस, साइंस में उतना कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये दो सब्जेक्ट, और ये इसमें से की सब्जेक्ट कौन सा बैठा हुआ है, बैठा हुआ है ऐसे इंग्लिश, जो बोलता है 95 पाना है, मेरे में पाके दिखाओ तब जाके तुम्हारा सोचूँगा, अगर मेरे में नहीं पाओगे तो सीधे निकल जाओ, जैसे आए हो वैसे सीधे निकलो। ये इंग्लिश की एटीट्यूड है, आप समझो। एंड इससे भी खतरनाक एटीट्यूड तो हिंदी लेके रहती है। 95, 95 के ऊपर नहीं आया ना, सारा परसेंटेज बिगाड़ दूँगी, 85 के नीचे फेंकूँगी मैं। हिंदी का रहता है ऐसा। Hindi and English are the main subject, deciding factor. 95 के ऊपर, 95 के कम, बहुत बार बता चुका हूं, सब लोग बोर हो रहे होंगे, तो इतनी सी बात है। सुंदर लिखावट आपको करनी है, ये सारे पॉइंट्स का आप नोट्स बना लें तभी इफेक्टिव होगा। एंड आई रियली वांट कि यहां इस चैनल पे जितने लोग जुड़े हैं, आपको पता है इस चैनल पे ज्यादा रीच नहीं है, ठीक है, कितने लोग हैं, 600 कुछ लोग जुड़े हुए हैं, लेकिन मुझे रीच वीच से कोई परवाह नहीं है। एक चीज आप सुनो, यहां पर आप इस ये चैनल है, यहां पर 10,000 सब्सक्राइबर हैं, यहां पर आप अपना खून पसीना एक करके वीडियो डाल लो, लेकिन यहां पर कोई आता ही नहीं है, आता है तो 2 मिनट में लीव करके चला जाता है और उसको कंटेंट आपका अच्छा नहीं लगा, वो उस डालने के नाम पे डाल रहा है और कोई इफेक्टिव फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं हुआ। यहां पर अपना चैनल है एंड यहां पर कुछ 10-12 लोग जुड़े हैं 10th क्लास के एस्पिरेंट्स, एंड वो आते हैं, मुझसे कंसल्ट लेते हैं, कॉमेंट सेक्शन में मुझसे पूछते हैं भैया क्या करें क्या करें, वो ये कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं जिससे पहले के लोग 96% पाए, जब मतलब मैं अपनी बात कर रहा, 97 मार्क्स पाए SOCIAL SCIENCE के पेपर में, और ये कंटेंट कंज्यूम करके वो रियली फोड़ते हैं 95% के ऊपर मार्क्स। बस यही चाहिए, बस क्वालिटी पे फोकस करना है, कंटेंट मस्त होना चाहिए और वो ऑडियंस को मस्त लग रहा है, बस यही चाहिए। क्वांटिटी में मत चले जाना। इसीलिए बोलते हैं ना, पढ़ाई कर रहे हो तो क्वांटिटी तो आप बढ़ाए रखो, उसके साथ साथ क्वालिटी भी इक्विवेलेंस, इक्विवेलेंट होनी चाहिए, तभी मजा आएगा। वरना ये है और बैठ के ऐसे ऐसे देख रहे हैं, दीवार देख रहे हैं, मजा आ जा रहा है, अरे भैया ऐसे थोड़ी ना करना है। तो ये चाहिए। और आपके विश्वास मानिए पक्का आएँगे, रेगुलरली विजिट करते हुए चैनल, ठीक है। क्लास 10 के एस्पिरेंट हो, वीडियो देख रहे हो, अभी तक देख रहे हो, अभी तक ड्यूरेशन बढ़ चुका है, 10 मिनट से ज्यादा हो गया है, तो आप अभी तक देख रहे हो तो लिटरली डिटर्मिनेशन है, जील एक बहुत ज्यादा है। अब तक कभी नहीं पाए हैं ना, अब तक अगर आप नहीं आए होंगे, अब तक 85 के ऊपर भी नहीं आएँगे, 80 के ऊपर नहीं आएँगे, 10th में आएँगे, 10th में आएँगे, वो मैं गारंटी लेता हूं। लेकिन गारंटी किस वे में ले रहा, आप इसके नोट्स बना रहे हो, आप इसको एग्जीक्यूट कर रहे हो एंड खून पसीना एक करके फॉलो कर रहे हो, और विश्वास मानिए आपके जरूर आएँगे। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक का बटन ठोकना मत भूलना, एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना। आपके भाई का चैनल है, कमेंट सेक्शन में जो लिखोगे कि भैया ये वीडियो चाहिए वो मैं सारे का रिप्लाई करता हूं, ठीक है। तो ठीक है, तब तक के लिए सी या and have a great day.